नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारिक नुस्खे के बारे में बताएंगे जो एक ही बार में आपकी सरीर की पूरी सफाई करतेगा और आपको हर बीमारी से बचा देगा सभी वीमारियों का इलाज करतेगा दोस्तो इस नुस्खे को अपनाने के बाद आपके बालों का जड़ना रुक जाएगा फेपडों में संकर्मन नहीं होगा लिवर के खराबिल ठीक हो जाएगी और चाहे कबस 20 साल पुरानी हो वो भी सही हो जाएगी पेट में जलन सही हो जाएगी यदि आपका पेट भारी रहता है तो उसका भी इलाज हो जाएगा बवसीर का भी बेजोड इलाज है दोस्तो यदि आपकी आँखों की रोसनी कमजोर है तो उसका भी ये इलाज है आपकी कमजोर इम्यून पावर को भी स्ट्रोंग बनाता है दोस्तो यदि आप सवस्थ रहना चाहते हैं तो आपको पूरे साल में एक दिन अपने सवास्थे के लिए निकालना ही चाहिए और ये नुस्खा आपने पूरे साल में सिरफ एक दिन ही अपनाना है और एक दिन के अंदर ही ये नुस्खा आपके पूरे सरीर की सफाई करतेगा और दोस्तो यदि आप एक साल में एक दिन भी अपने सवास्थे के लिए अपने सरीर के लिए नहीं निकाल सकते तब आपको स्वस्थ रहने का हक नहीं है क्योंकि इतना तो आपको करना ही चाहिए, साल में एक दिन तो निकालना ही चाहिए ताकि आप बीमारियों से बज़े रहें दोस्तों हम लोग चाहे खाने की चीजों को कितना भी पानी से धोले लेकिन सबजियों और फलों में जहरीले तक तो फिर भी मुझूद रहते हैं दूद से लेकर खाने पीने की चीजों में भी मिलावट की जाती हैं इसके लावा फलों और सबजियों की खेती में जहरीले किल्टनासक का प्रियोग किया जाता है और इन सब के काम जो हम खाते हैं वो बहुत अधिक दोसित होता है ऐसे में हमारे सरीर के अंदर इतनी अधिक मातरा में विसैलिप धार तक जमा हो जाते हैं जो आपको कभी भी बीमार बना सकते हैं और आपके सरीर की इम्मून पावर को कमजोर बना सकते हैं इन बीमारियों से बचने का एक सीधा और सर्ल सहुपाई है वो है अपने सरीर की अंदर से सफाई करना यानि कि सरीर को डिटोक्स करना दोस्तो हम इसको दो तरीके से कर सकते हैं एक कर सकते हैं हम डोक्टर के पास जाएं वहां से दवाई लें और उसका सेवन करें और दूसरा होसकता है कि हम घरेलो नुस्ख अपना है यदि हम डॉक्टर के पास आते हैं तो वहां पर हमें साइड फैक्ट का डर रहता है क्योंकि डॉक्टर ऐसी दवाई देता है जिससे कि आपको भूग कम लगे और आपका पाचन कमजोर हो जिससे कि आपको नुकसान हो सकता है लेकिन दोस्तों आज की सुड़े में हम आपको एक ऐसा उपाई या नुस्खा बताने वाले हैं जिसका किसी भी तरहेंगा कोई साइड फैक्ट नहीं और उपर से ये नुस्खा ना सिरफ इस रोग के लिए काम करेगा यानि ना सिरफ आपके सरीर की अंदर से सफाई करेगा बलकि आपके सरीर की रोग परतरोदक्षमता को भी बढ़ाएगा मुटापी को भी कंट्रोल करेगा आपके सरीर में कोलोस्टोल को सही करेगा लीवर और किड़नी से जुड़े रोगों का भी सफाया करेगा आपके पेट को बिल्कुल सही करेगा बालों और तवचा के लिए भी बहुत अधिक फाइदे मत होगा तो चलिए दोस्तो बात करते हैं इस नुस्खे की दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो सामगरी चाहिए वह चाहिए पहला चाहिए सेब का सिर्का और दूसरा चाहिए सहथ दोस्तो सेब का सिर्का कई परकार के पोस्कतत्व और विटामिन से भरा हुआ है यह सवाद की साथ साथ सेहत को भी बनाई रखता है रोजाना सेव का सिरका लेने से हम बहुत त्रहें की बिमारियों से बजाते हैं सवाद में खटा और दिखने में हलके भूरे रनवाले इस सेव के सिरके से बुखार, जुखाम, पाचन समस्या, हाई वीपी, गठिया, डाइबटीज, हाड़ डेग और इम्मूटी आधी को सही करने में मदद मिलती हैं और ये इनमें एक रामबान ओस्ति की तरहें काम करता हैं और दोस्तो यदि हम सहद की बात करें, तो सहद को कोण नहीं जानता सहद के गोण लाजवाब हैं सहद हमारी सरीर को अंदर से डिटोक्स करता है यानि कि जो गंदे तत्तव होते हैं, जो हमारी सरीर में दोसी तत्तव होते हैं जैसे ये हम मिला रहे हैं और अब इसमें आपने एक बड़ा चम्मा सहद मिलाना है और इसको अच्छी त्रहें से मिक्स कर लिना है दोस्तो आपकी ड्रिंक तयार है आपके सरीर की अंदर से सफाई करने के लिए आपको बिल्कुल सवस्त बनाने के लिए अब जानते हैं कि इसका सेवन आपने करना कैसे है दोस्तो इसका सेवन आपने खाने से पहले करना है यानि सुवे नास्ते से आदा घंटा पहले आपने इसका सेवन करना है पर भूल कर भी इसका सेवन आपने सुवे खाली पेट नहीं करना है खाली पेट के बाद करना है यानि कि आप पानी बगरा पीना उसके बाद इसका सेवन करना और आदी घंटे के बाद आप खाना खाना इस तरह से आपने इसका सेवन करना है एक ही बार सेवन करना है और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो यह नुस्खा आपके पूरे सरीर क अंदर से सफाई कर देगा और इसको लेने के बाद आपके बालों का जड़ने की समस्या दूर हो जाएगी क्योंकि आपके सरीर के अंदर जहरीले तब नहीं होगे जिनसे आपके सरीर में यह समस्या उत्पन होती हैं दोस्तो यहन उसका आपको पेट के रोगों से बचाएगा क्योंकि इसमें फाइबर बहुत अधिक होता है और यदि फाइबर है तो आपको पेट से लगा कोई भी रोग नहीं होगा आपको कबज नहीं होगी चाहे कितनी भी पुरानी आपकी कबज की समस्या हो दोस्तो यह मासपेशियों को मजबूत बनाएगा जिससे कि मासपेशियों के तर्द से भी आपको छुटकाना मिलेगा लीवर और गुर्दे के रोगों में भी एक रामबान इलाज की तरह काम करता है दोस्तो आपके सरीर में बैड कलोस्टोल को कम करेगा और अच्छे कलोस्टोल की मातरा को बढ़ाएगा मुटापे को कम करेगा यह आपके मेटाबलिजम को बोस्ट करेगा जिससे कि आपका मुटापा कम होगा और सबसे मुखे बाद ये आपके सरी की रोगों से लड़ने की सक्ति को बढ़ाएगा जिसे कि आप बहुत जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे और आप हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे तो दोस्तों आप भी आज ही इस नुस्खे को इस ड्रिंक को अपने घर पर बनाएं और इसका प्रियोग करें ताकि कोई भी बीमारी आपको ना लगी तो दोस्तों देर किस बात के हैं आप भी इस नुस्खे को आज ही बनाएं और अपने सरीर को बिल्कुल टोक्स करतीजी ताकि कोई भी विमारी आपके आसपास नहीं आए तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैलन को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों